दस परवरी से यानि कल से ग्लोबल इंवेस्टर समिट के आयोजन के लिए पुरा लखनव सच के तैयार है जहां एक तरफ लखनव के प्रमुक्च और रहों को सजाया गया है जिसमें अगर बात करी जाए वो चाहे आयोध्या की हो चाहे प्रयाग राजो उसी के साथ साथ हम शहीत पत पुल के नीचे मौजूद है और ये पुल जो है ये सीधा रास्ता है ये ग्लोबल इंवेस्टर समिट के इस्थल के तरफ जाता है इसके अगर हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो यही पर वो आयोजन इस्थल बनाया गया है जहां पर कल एक भवव और दिव कारक्रम आयोजित होगा और आप देख सकते हैं कि किस तरीके से खुबसूर्ती के साथ में यहां पर पुल पे नकाशी करी हुई है जिस तरीके से साब तोर पर कहीं न कहीं से धरोहरों को सुरक्षित रखने का प्रयास है आप सामने देख सकते हैं कि लखनों में इंटर करत कि आपको अपनी गाड़ियों को पार्क करना होगा और उसी के साथ देखे सामने के अगर मैं एक तस्वीर में आपको दिखाना चाहूँ कि देखे आप किस तरीके से कृष्ण भगवान की एक मूर्ती लगाई गई और उसमें लिखा हुआ है कि रंगोत्सव की भूमी मतुरा यानि मतुरा की होली सभी को पता है बरसाना की होली सभी को पता है कि कितने भवे और अदिब तरीके से मनाई जाती है यानि कल शुरू होने वाले ग्लोबल इंवेस्टर समिट को लेकर लखनव को एक बार तरीके से सजाया और सवारने का जो काम था वो लगभग अब पूरा होता हुआ दिखाई दे रहा है लखनव से वीडियो जनली शर्विंद के साथ संदीप खेर भारस समचार